तो मेरा ड्रीम था सर, और हर बच्चे का ड्रीम रहता है, मतलब यहाँ पे जितने भी लोग देख रहे हो तुम लोग, तुम सही बताना, हर बच्चे का ये ड्रीम होता है कि वो ऐसी फैकल्टीज से पढ़े, मतलब लाइफ में जो उसको लेसन्स भी दें, जो उसको मोटिवेट भी करें और जो उसको करियर पाथ पे सही डायरेक्शन भी दें। और अगर वो, क्योंकि सीए का हुआ ही अलग है, ये आप भी जानते हो, तो अगर कॉमर्स में वो मेरे थ्रू जाता है, commerce Baba के थ्रू जाता है, और by the end of the day अगर chartered accountant बन के निकलता है, तो सर मेरे लिए जो प्राउड फीलिंग होगी ना, वो बच्चा मुझे सिर्फ एक ही चीज आके बोलेगा, सर कनेक्टिंग द डॉट कर दिया आपने, ट्वेल्थ भी आपसे पढ़े, सीए भी आपसे पढ़े, और सर आज सीए बन के यहाँ पे खड़े हुए हैं।
यस यस।
तो सर एक बात बताओ सर, ये टीचिंग का पैशन आपके अंदर कब आया? मैं सबसे पहले ये जानना चाहता हूं, उसके बाद मैं कोई बात आगे चालू करूंगा।
आ, तो टीचिंग का पैशन कैसे आया ये बताने के पहले जो आपका स्टेटमेंट था, ओके आशीष भाई, ये पहले समझ लो कि मैं पागल हूँ।
हाँ, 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 हाँ,
सेम लॉजिक मेरे साथ भी है, मैं पागल हूँ।
हाँ, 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 हाँ,
ओके, अपने भी एकदम क्लियर कट दिमाग में है कि भाई अपन ने जिंदगी अपने हिसाब से जीनी।
ओके।
तो जैसे ही मैं सीए बना तो सबसे पहले तो कोई डायरेक्शन एज सच होता नहीं है।
हम्म,
देखिए, एक प्रैक्टिकली अपन एज्यूम करते हैं कि भाई यार सीए बनने के बाद आदमी यही सोचता है नौकरी पे लगे, ओके, और कमाई कुछ आ जाए और फिर छोकरी मिले।
हम्म, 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 हाँ, हाँ।
मतलब ये ये तीन चीजें अपनी लाइफ की होती है कि भाई नौकरी हो जाए, भाई पैसा आ जाए, फिर बाद में घर वाले बोले भाई छोकरी भी लेके आ।
<laughs> बिल्कुल सर, हाँ, हाँ, सही है,
ये सारा फंडामेंटल रूल से मैंने अपनी जिंदगी की शुरुआत की। सेम रूल था, there was no concept of teaching, पढ़ाने का कोई सवाल ही नहीं था।
ठीक है, हम्म,
मतलब मेरे जो अपने बचपन के एरा है, अगर उसमें थोड़ा सा आप झांको तो आपको ये समझ में आएगा कि ये बंदा जिंदगी में कुछ करेगा कि नहीं, ये सबसे बड़ा क्वेश्चन था।
हम्म, ओके,
तो जैसे ही सीए बने, सीए बन गए, सीए बनने के बाद जॉब की, दो जगह जॉब की, और यस यस यस,
हम्म, हम्म, अच्छा, आपने जॉब की हुई है? ओके, मतलब आपने सीए बनने के बाद स्टार्टिंग ईयर्स में,
मैंने सबसे पहले पाँच साल तक जॉब की है। मैंने प्राइस वाटर हाउस कूपर में मैंने दो साल पढ़ाया, दो साल काम किया है स्टैट्यूटरी ऑडिट में।
अरे क्या बात है,
और उसके बाद मैं एचडीएफसी बैंक में आईटी गवर्नेंस डिपार्टमेंट में असिस्टेंट वाइस प्रेसिडेंट था, जो लास्ट पोस्ट थी मेरी।
क्या बात है सर।
तो 2009 मेरा एवीपी पोस्ट हुआ, असिस्टेंट वाइस प्रेसिडेंट।
हाँ, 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 हाँ,
और हमें एक डिपार्टमेंट दिया गया है जो था ट्रेनिंग। तो एवरी फ्राइडे हमें जो हमारे इंटरनल डिपार्टमेंट थे उनको ट्रेनिंग देनी थी।
हम्म, हम्म, हम्म,
वो ट्रेनिंग देते देते समझ में आया कि माँ कसम साला इसमें जिंदगी मजा है, मतलब जिंदगी इसमें ही है।
हम्म।
एंड मैं आपको बता रहा हूँ, मतलब ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट मतलब मैं इसलिए ऑलमोस्ट बोल रहा हूँ क्योंकि तब तक कोई ऐसा डिस्कशन नहीं था, लेकिन।